तो बच्चा पाटी जो है कौन के मिरर की हमें इमेज फॉर्मिशन करनी है तो देखो पहले केस में क्या है ऑबजेक्ट हमारा इंफिनिटी पर है और इमेज फोकस पर है तो उसकी इमेज यह है देख सकते हैं साइज और नेचर क्या है अगली है बियोंड सी अच्छे इसमें लॉजिक लग रहा है अगर देखना चाहोगी तो आप कि आपजेक्ट पहले तो इंफिनिटी पर था अब क्या आ गया है सी के पीछे आ गया है और अगली हमेज में क्या हो रहा है कि यह सी पर आ गया है तो अब अगर हम इधर देखें फूर्थ पार्ट में तो यह जो हर यह पीछे तो के बीच में तो आप नहीं हो रहा है आएंगे की तरफ बटशा चाह रहा है और इमेज इस तरफ पीछे की तरफ चाहर रही है तो आप इस तो यह